जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। शिव उपासना के लिए हर महीने शुक्ल एवं कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को श्रेष्ठ बताया गया है। इसे प्रदोष भी कहा जाता है। 24 नवंबर साल का आखिरी रवि प्रदोष व्रत किया जाएगा इस दिन। इसके बाद अप्रैल 2020 में ये शुभ संयोग बनेगा। कृष्ण पक्ष में पड़ने वाले प्रदोष के अगले दिन यानी चतुर्दशी तिथि पर मासिक शिवरात्रि मनाई जाती है, इसलिए इस बार 24 और 25 नवंबर को भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। माना जाता है कि प्रदोष पर भगवान शिव कैलाश पर्वत के रजत भवन में नृत्य करते हैं और देवता उनके गुणों का स्तवन करते हैं। इसलिए प्रदोष पर व्रत रखने और भगवान शिव की पूजा करने का विशेष महत्व है। हिंदू धर्म के अनुसार प्रदोष व्रत कलयुग में अति मंगलकारी और शिव कृपा प्रदान करने वाला होता है। माह की त्रयोदशी तिथि में सायं काल को प्रदोष काल कहा जाता है। यह व्रत रखने से हर प्रकार का दोष मिट जाता है, इसलिए इसे प्रदोष कहा जाता है। इस व्रत के रखने से दो गायों के दान करने जितना पुण्य मिलता है। शास्त्रों के अनुसार इस व्रत को करने से न केवल भगवान शिव बल्कि माता पार्वती की भी कृपा बनी रहती है। प्रदोष व्रत का हर दिन के अनुसार अलग अलग महत्व है। ऐसा कहा जाता है कि जिस दिन यह व्रत आता है उसके अनुसार इसका नाम और महत्व बदल जाता है। जो उपासक रविवार को प्रदोष व्रत रखते हैं उनकी आयु में वृद्धि होती है और अच्छा स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होता है। इस दिन प्रदोष व्रत और पूजा करने से परेशानियां दूर होने लगती है। रवि प्रदोष का संयोग कई तरह के दोषों को दूर करता है। इस व्रत को करने से परिवार हमेशा आरोग्य रहता है, साथ ही सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसके साथ ही शिव और शक्ति पूजा करने से दाम्पत्य सुख में भी वृद्धि होती है। इस बार प्रदोष रविवार को पड़ रहा है। इसे रवि प्रदोष या भानुवारा प्रदोष कहते हैं। रवि प्रदोष के दिन शिव जी को प्रसन्न करने के लिए उनकी विशेष आराधना की जाती है। रवि प्रदोष व्रत विशेष मनोकामना की पूर्ति हेतु खास होता है। अगर आप स्वास्थ्य संबंधित विषयों से परेशान हैं तो यह व्रत अवश्य करें। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान कर साफ कपड़े पहने और व्रत का संकल्प लें। इस दिन अन्न ना खाएं, केवल फलाहार लें। साथ ही रवि प्रदोष के दिन नमक ना खाना भी आपके लिए फायदेमंद होगा। इस व्रत से न केवल मनुष्य निरोगी होता है बल्कि सभी प्रकार के पापों से भी मुक्ति मिलती है। पूजा करने के लिए मंदिर को साफ करें और एक कलश में जल भर लें। उसके बाद थाली में सफ़ेद फूल, धतूरा, फल और बेलपत्र रखें। इसके बाद दिन भर ओम नमः शिवाय का जाप करें, फिर शाम को सूर्यास्त के बाद दोबारा स्नान करके शिव जी की षोडशोपचार पूजन करें। ध्यान रखें कि रवि प्रदोष की पूजा शाम साढ़े चार से सात बजे के बीच में करनी चाहिए। अर्थात किसी भी प्रदोष व्रत में भगवान शिव की पूजा शाम के समय सूर्यास्त से 45 मिनट पूर्व और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक की जाती है। सुबह स्नान के बाद सूर्य नारायण जी को तांबे के लोटे से जल में शक्कर डालकर अर्घ दें। इसके बाद अर्घ दिए जल का छींटा अपनी दोनों आंखों पर देना चाहिए, क्योंकि यह रवि प्रदोष है तो इस दिन भगवान सूर्य और भगवान शिव दोनों का आशीर्वाद हमें मिलता है। शाम को प्रदोष काल में भगवान शिव की पंचामृत से स्नान करके षोडशोपचार पूजा करने के बाद साबुत चावल की खीर और फल भगवान शिव को अर्पण करें। वही आसन पर बैठकर ओम नमः शिवाय का मंत्र या पंचाक्षरी स्तोत्र का पांच बार पाठ करें। इसके बाद दोनों हाथ जोड़कर शिव जी का ध्यान करें। मन ही मन अपने जीवन के संकटों के नाश और धन ध्यान की प्राप्ति के लिए शिव जी से प्रार्थना करें। ध्यान के बाद रवि प्रदोष व्रत की कथा सुनें अथवा पढ़ें। कथा समाप्ति के बाद हवन सामग्री मिलाकर 11 या 21 या एक सौ आठ बार ओम ह्रीं क्लीं नमः शिवाय स्वाहा मंत्र से आहुति दें। शिव जी की आरती करें, प्रसाद वितरित करें, उसके बाद भोजन करें। भोजन में केवल मीठी सामग्रियों का उपयोग करें। तो यह थी प्रदोष व्रत की महत्ता और उसके पूजन विधि का वीडियो। अगले वीडियो में आप इस व्रत की कथा सुनेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।